जनजन की अवाज जीन भारत में आपका बहुती स्वागत है और आप जैसा विज्वल के माधम से देख सकते हैं कि हम खड़े विर्सा मुंडा एरपोर्ट आपको बता दे रांची का शान कहा जाता है यह विर्सा मुंडा एरपोर्ट लेकिन जुरत दखें कि एक वेक्ति रि इसी बात है और जैसी यह बात वहाँ के लोगों को पता चली यातनी पूरा को पूरा हड़कम पज गया आपको बताते चले कि अफरा तफरी का महल हो गया यहां के प्रशाशन ने सबको शांत कराया, पुलिस ने सबको समाला, बम स्कॉइड आया, जब सारा चान बिन कर लिया तो यह पता चलता है कि यह सिर्फ एक अफ़वा था, बलकि यहां पर तो बम है यह ऐसा कोई समान नहीं है, और साथ ही यहां के निदेशक से हमने बात की तो उन्होंने साफ कर पर का, कि हां ऐसा फोन आया था, लेकिन हमने अपने तरफ से पूरा चाक्शोबंद करके रखा है, और यह महाजय खफवा है, किसी ने बेवकूप बनाने का काम किया है, लेकिन हम डरने वाले नहीं है, बलकि हमने अपने सुरक्षा को और ज्यादा ब पर फलता और एक बहुत बड़ा सवालिया निशान उठता है, बिरसम उन्टे एरपोर्ट को राजी का शान कहा जाता है, राजी के पहचान कहा जाता है, अगर इस तरीके से सिर्फ एक अफवा पे पूरे के पूरे यात्री अगर परिशान हो जा रहे है, पूरा अपरा साते हैं, अभी हाल में बुंबई में भी ऐसा हुआ था कि कुलाबा इस्टेशन में एक लड़के ने फोन कर दिया हैधराबाद से और कहा कि बम रखा हुआ है इंडिया गेट के पास, और आपको जानकर हरानी होगी कि अफरा तफरी मज गई, लेकिन बुंबई पूलिस न कर दिया और कह दिया कि बम है, आपको बता दे भले ये मजाक मजाक में हो, लेकिन कहीं ने कहीं ये बहुत प्रशाशन पर बढ़ा सवालिया निशान और उस बच्चे को समझा के छोड़ा गया, और ऐसी घटा बहुत कम हो रही है बंबई में, तो ये जो है इतनी जल्दी करवाई होई है, राजी पॉलिस को भी ये देखना होगा कि जल्द जल्द करवाई करें, ऐसे लोगों पे जो मन चले लोग है, जो सर्फ इसको टाइम पास मानते हैं, लेकिन उनके लिए टाइम पास होगा, लेकिन सुरक्ष्य ववस्ता से ये बहुत बढ़ी चूप है, ऐ अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूलें